Latest खबरों की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब करें Gazab Samachar हिंदी यूट्यूब चैनल और दबाएं बेल आइकन।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Gazab Samachar. Eva India देश का एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां एक्टिंग, मॉडलिंग में चाहत रखने वाली देश भर की लड़कियों को मौका देती है। Eva India पूरे साल देश के हर एक कोने से सामान्य युवतियों को चुनती है, फिर ट्रेनिंग देकर एक एक्सपर्ट अभिनेत्री, मॉडल्स बनने का मौका देती है। 27 दिसंबर को ग्रेटर नोएडा के Crowne Plaza hotel में ग्रैंड फिनाले का आयोजन किया गया, जिसमें लगभग 74 युवतियों ने भाग लिया, जिसमें मिस आराध्या विनर बनी तो वहीं मिस मुस्कान पहला रनअप, Komal दूसरे रनअप पर रही। इस Pejent show के सभी प्रतिभागियों को Eva India ने और आगे बढ़ने का मौका दिया। विनर को Eva India और साथ ही साथ बहुत सारे कंपनियों में काम करने का मौका भी मिलेगा। तो आइए, वहां आए जूरी मेंबर ने मीडिया से बातचीत में क्या कुछ कहा, देखते हैं इस खास रिपोर्ट में।
Eva India हमारे लिए एक्चुअली ये तो तीसरा शो है या चौथा शो है, but Crowne Plaza Greater Noida के लिए Eva India के साथ ये पहला एसोसिएशन है। And I think it's a wonderful association, not only the event in itself as a beauty pageant, but search of true talent from across and the breadth and width of the country. I think the grit and determination shown by the participants, the girls here, the platform that has been created by Sunit, Mr. Kalra and his wife, and all the other associates who have been working hard behind the scenes. I think they've given these girls a wonderful platform to further their careers, take forward the message that beauty is not just a shallow, hollow outward appearance, but it is actually true grit, determination, and the strength that a person carries from within. Especially the women who have participated here, I think it's a great message for them to come from various parts of the country, come on to such a national platform and showcase their actual strength and their talent.
Noida में आया हुआ हूँ और सुनीत कालरा साहब का ये बड़ा खूबसूरत प्रोग्राम है Eva India का। ये इसका तीसरा एडिशन है। पिछले दो एडिशन भी बहुत कामयाब रहे। आज का प्रोग्राम शायद उससे भी ज़्यादा कामयाब नज़र आ रहा है और मुझे खुशी है कि वो खुद हॉस्पिटैलिटी और टूरिज़्म के क्षेत्र में एक अच्छा मकाम हासिल कर चुके हैं और उसी से जुड़ा हुआ ये प्रोग्राम है, क्योंकि इसमें नई प्रतिभाओं को आगे आने का मौका मिलता है। बहुत कम संस्थाएं हैं जो स्टेज पर बच्चों को लाकर उनका कॉन्फिडेंस बढ़ाती है और क्योंकि ये मैं खुद कई सालों से, तकरीबन 26 सालों से एजुकेशन में हूँ और मैं समझ सकता हूँ कि किसी एक प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज कराने में कितनी मेहनत, कितना पैसा और कितनी क्षमता की ज़रूरत होती है। सुनीत कालरा साहब ने इस बेड़े को उठाया है और पिछले 3 साल से इस प्रोग्राम को इस मकाम तक पहुंचाया है कि जहां पर देश भर से सभी खूबसूरत कन्याएं आज यहाँ पर मौजूद हैं जो अपनी किस्मत को यहाँ आजमाएंगी। लेकिन उससे सबसे ज़्यादा मज़े की बात तो ये है कि सबको ग्रूम करने का अपने आप को एक बहुत खूबसूरत मौका मिला है। ये शायद हो सकता है छोटे शहरों में इतना बड़ा इवेंट नहीं होता है और यहाँ आने से जो उनका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा है वो शायद उनको इससे भी बहुत ज़्यादा आगे लेकर जाएगा।
साहब आपसे जानना चाहेंगे।
अभी जो पार्टिसिपेशन तो 700-800 लड़कियों की थी ऑल ओवर इंडिया, बट जो फिनाले में लड़कियां पार्टिसिपेट कर रही हैं वो अराउंड 25 है।
सर, ये जितने भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं इसमें कोई चार्ज वगैरह होता है कुछ इनके लिए?
नहीं, ये विदाउट चार्जेस है, कोई रजिस्ट्रेशन फ़ी वगैरह नहीं ली हमने। हम इनको अपनी तरफ से थ्रू the sponsors हम इनको सपोर्ट कर रहे हैं और मैं उन्हीं की लाइन, अपने प्रधानमंत्री श्री मोदी जी की लाइन को फॉलो कर रहा हूँ, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ। और अगर हम इनको थोड़ी सी भी शिक्षा दे देते हैं और सेल्फ कॉन्फिडेंस दे देते हैं तो ये उन ऊंचाइयों पे जा सकती हैं। कभी इनको ज़िंदगी में कोई किसी किस्म का दुख हो तो ये अपने आप अपनी ज़िंदगी बिताने के काबिल बनेंगी।
Eva India का आगे का क्या प्लान है?
Eva India का आगे का यही प्लान है कि हर साल मैं इस इवेंट को बढ़ाना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि जितनी भी लड़कियों को हम ज़्यादा से ज़्यादा इस मामले में सेल्फ कॉन्फिडेंस दे सकें और आगे बढ़ा सकें। उसके लिए मैं इसको हमेशा कंटिन्यू करूँगा जब तक मैं कर सकता हूँ।
Rajni kalra जिनका ये ब्यूटी पेजेंट है Eva India, एंड ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि हर गर्ल्स को, जो भी कंटेस्टेंट्स हैं, उनको बहुत बड़ा सही प्लेटफॉर्म मिलेगा।
जो जीत रहे हैं बच्चों, उनके लिए क्या कहना चाहेंगे?
बच्चों के लिए I would like to give them lots of wishes to them and be confident and never lose hopes. ये प्लेटफॉर्म हमेशा हमेशा मिलेगा और जो भी कंटेस्टेंट अपने कॉन्फिडेंस, अपनी ब्यूटी एंड ब्रेन के साथ है, वो विनर है। ये मेरी
Hello to everyone here और बहुत बहुत शुभकामनाएं मैं देना चाहूँगी पहली बात तो मिसेस Rajni kalra जी को, जिन्होंने इन लड़कियों को ये प्लेटफॉर्म दिया है to showcase their beautiful talent. आज हमें पता चल जाएगा who shall take home crown the Eva India 2019, one of the most prestigious pageants जो इंडिया में होते हैं। मेरा नाम है Simran Ahuja and I am very excited to be on the hot seat of the jury. तो हम आज देखेंगे that you know how they are performing. इतने दिनों से लगातार वो रिहर्सल्स कर रहे हैं, अपने प्रैक्टिस कर रहे हैं और अपना best angle to the world दिखा रहे हैं। एक्चुअली ये सब गर्ल्स ऑफ सब्सटेंस हैं, उनमें सिर्फ बाहर का तो एस्थेटिक ब्यूटी है ही, लेकिन अंदर की सुंदरता भी है, वो हम देखेंगे इनके Q&A round में। So we are very excited और मैं सुपर सुपर एक्साइटेड हूँ to be the official jury here for Eva India.
ये तीसरी बार है जब मैं यहाँ पे आई हूँ और जूरी भी रह चुकी हूँ। मुझे हमेशा बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही पॉजिटिव एटमॉस्फेयर रहता है। और जो कंटेस्टेंट्स, सबसे बड़ी बात ये है जो ये बहुत ही एक biggest, I think it's one of the biggest platform, और जो कंटेस्टेंट्स हैं वो एक से बढ़कर एक हैं। और सुनीत जी और रजनी जी को मैं बधाई देना चाहती हूँ, बधाई के पात्र हैं। इतना बड़ा ऑर्गेनाइज करना इवेंट अपने आप में कमाल की बात है। जी, मैं वो सुनीत जी के बारे में ही बता रही थी कि जो हाँ, तो वो एक अच्छे इंसान तो हैं ही, साथ में वो बहुत ही कमेंडेबल जॉब कर रहे हैं इस तरह का प्लेटफॉर्म देते हुए। नाथ फाउंडेशन जो है लेस प्रिविलेज बच्चे जो हैं स्लम एरिया के और जो गवर्नमेंट स्कूल में जो बच्चे हैं उनको सपोर्ट करती है और उन्हें फ्री मुफ्त शिक्षा देती है और बहुत सारे सामाजिक कार्यों में जुड़ी हुई है।
ऐसा तो देखिए नहीं होता है, लाइफ है और यही एक आखिरी पड़ाव तो नहीं होता। जीतने वालों, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, तो इस बार ना सही अगली बार आएंगे। <laughs>